नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालुमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubha.org naisubeh.org असलाम अलेकम नई सुभा के इंडिपेंडन लिविंग प्रोग्राम के ओडियो लेर्निंग टिटोरियल्स में खुशाम दीब मैं हूँ सनन अजीर आज हम बनाना सिखेंगे चिकन फ्लाव इसके लिए जो अर्जा हमें दरकार हैं वो ये हैं चिकन एक किलो चावल एक किलो नमक हस्बेजायका ओइल एक प्याली प्यास बारीक गटी हुई दो अदद लेसन पिसा हुआ दो टेबल स्पून यखनी के लिए साबुद गरम मसाला जिसमें दो बड़ी इलाइची चार छोटी इलाइचियां दो स्टिक डार्चीनी की छे से आठ अदद काली मिर्चे पाँच से छे अदद लौंगे दही एक पाओ पानी हस्पे जुरूरत तरकीव सबसे पहले एक छोटी देखची में चार गलास पानी डालें और तमाम गरम मसाला इसमें डालकर उबलने के लिए छोट दें यहां तक के ये पानी दो गलास रह जाए साफ किये हुए चावलों को कमस कम आदा घंडा पहले भिगो लें अब हम एक तीन से चार किलो तक की देखची लेंगे जिसके अंदर हम एक प्याली कुकेंग ओल डाल देंगे अब हम बारिक कटी हुई प्यास को ब्राउन करेंगे और इसके बाद इसमें हम लैसन का पेस्ट शामिल कर देंगे अब हम धुली हुई चिकन इसमें डाल कर भून लेंगे जब चिकन अपना पानी छोड़ दे तो इसमें फिटी हुई दही डाल दें और इसको अच्छी तरीके से भून लें और इसमें चार ग्लास पानी डाल कर इसको गलने के लिए छोड़ दें इस मरहले पर हम इसमें चावल, गरम मसाले से तयार की हुई यखनी और नमक हजबे जरूरत एट कर देंगे और इसे अच्छी तरीके से पकाएंगे यहां तक के चावलो का पानी अच्छी तरहां खुश्च हो जाए अब हम चावलो को दम पर रखेंगे चावलो को दम पर रखने के लिए धकने के उपर कपड़ा लपेटेंगे और पतीली के नीचे एक तवा रखेंगे अब हम स्लो आँच पर 10 मिनट तक मजीद इसको दम पर रखें इसके बाद आप पतीली का ढखना हलके से उठा कर देखें कि इसमें से भाप निकल रही है या नहीं अगर भाप नहीं निकल रही तो इसे मजीद 10 मिनट और रखा रहने दें और अगर भाप निकल रही है तो इसका मतलब आपका चिकन प्लाव तयार है इसको डिश में निकालें और चटनी, रायता और सलात के साथ सर्फ करें मज़ेदार चिकन प्लाव खाने के लिए तयार है आज के लिए इतना है मिलेंगे नई रासुपी के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इजहार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्टे के जराए इस्तमाल कीजिए